राइट? अगर आपको डाउट है हार्ट की बीमारी का, तो क्या आप भी जाके ct angiography करा सकते हैं? करा सकते हैं, बट it उसके रिस्क है। Ct angiography is not a hundred percent risk free test. उसके अंदर आपके डाई का इस्तेमाल होता है जो किडनी पे रिस्क होती है। फॉर that आपकी किडनी फंक्शन नॉर्मल होनी चाहिए। उसके अंदर रेडिएशन का इस्तेमाल होता है जो सौ, कम से कम सौ एक्सरे के बराबर है। एक सीटी स्कैन सौ, कभी-कभी दो सौ, पांच सौ एक्सरे के बराबर, बहुत सारे अगर स्लाइड्स लिए गए तो। तो इतना सारा रेडिएशन आपको बार-बार करना अपनी जिंदगी में कि भाई हर साल जा रहे हैं सीटी, ct angiography करा रहे हैं, हर साल जा रहे हैं, दो बार कराओगे, तीन बार कराओगे, जितनी बार करोगे, रेडिएशन से कैंसर के रिस्क बढ़ते हैं, डाई से किडनी फेलियर के रिस्क बढ़ते हैं। So you should not do ct angiography unless a cardiologist tells you कि आपके केस में, आपके सिचुएशन, आपके लाइफस्टाइल, आपके सिम्टम्स के हिसाब से yes you should do an angiography, तब आप करो, समझे? अपनी मर्जी से जाके नहीं आप वो टेस्ट करा सकते। अपनी मर्जी से जाके आप ईसीजी कर सकते हैं, एब्सोल्युटली सेफ है, उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं आपकी बॉडी पे। इकोकार्डियोग्राफी कर सकते हैं, एब्सोल्युटली सेफ है, उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं आपकी बॉडी पे। कोलेस्ट्रॉल का टेस्ट करा सकते हैं, तो रिस्क फैक्टर असेसमेंट कर सकते हैं आप, ठीक है, that is important.